Hello learners, welcome to educational channel. My name is Taniya Das. मैं आप लोगों को यहाँ पर N T U G C NET paper two education subject का हर एक यूनिट पढ़ाती हूँ। आज हम लोग एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि है defence mechanism. ये नेट के अलावा बी ए, टेट, सी टेट सभी में आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जानेंगे defence mechanism का मतलब क्या है। Defence mechanism are psychological strategy that are unconsciously used to protect a person from anxiety arising from unacceptable thoughts or feelings. That means suppose कीजिए जो आप नहीं चाहते हो वही घटना अगर आपके साथ होती है, ठीक है, that means कि यहाँ पर आप वो चीज़ को या फिर उस घटना को एक्सेप्ट नहीं कर सकती, ठीक है, तो उसी चीज़ को अगर हम लोग उसी थॉट्स को उसी फीलिंग्स को अगर अनकॉन्शियसली हम लोग उसको मतलब दबा देते हैं, ठीक है, या फिर कोई दूसरे कंडीशन लेके आते हैं जिसके थ्रू वही थॉट्स वही फीलिंग्स को हम लोग दबा कर रख सके, उसको ही हम क्या कहते हैं, defence mechanism कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एंजाइटी अराइज होती है जो थॉट जो फीलिंग से उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो स्ट्रैटेजी हम लोग साइकोलॉजिकली अप्लाई करते हैं that is called a defence mechanism. इसको फर्स्ट प्रपोज किया था सिगमंड फ्रॉइड ने, ठीक है। अच्छा, और एक बार मैं इस डेफिनेशन को डायग्राम के थ्रू आप लोगों को समझा देती हूँ। फर्स्ट क्या है देखिए, एंजाइटी अराइज होना, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि एंजाइटी अराइज होती है, एंजाइटी अराइज होती है, ठीक है, किसके थ्रू, जो अनएक्सेप्टेबल थॉट्स एंड फीलिंग्स है उसके थ्रू। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि कुछ थॉट्स, यहाँ पर अनएक्सेप्टेबल आप लिख सकते हो, unacceptable thoughts, thoughts and feelings, ठीक है, इस दोनों के थ्रू आपके अंदर जो भी एंजाइटी अराइज होती है, इस एंजाइटी को आपको क्या करना होगा लर्नर्स, प्रोटेक्ट करना होगा, राइट। तो हम लोग यहाँ पर इसको प्रोटेक्ट करेंगे। अब इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कौन सी चीज को अप्लाई करना होगा, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हमें अप्लाई करना होगा इस साइकोलॉजिकल स्ट्रैटेजी को, ठीक है। कुछ स्ट्रैटेजी अप्लाई करना होगा, मगर वो स्ट्रैटेजी साइकोलॉजिकल बेस्ड होगा। तो साइकोलॉजिकल बेस्ड स्ट्रैटेजी से जब हम लोग हमारी एंजाइटी को प्रोटेक्ट करेंगे जो कि आती है हमारी अनएक्सेप्टेबल थॉट्स एंड फीलिंग्स के थ्रू, उसको ही हम क्या कहेंगे, defence mechanism कहेंगे। इस वर्ड को फर्स्ट कॉइंड या फिर प्रपोज किया था किसने, सिगमंड फ्रॉइड ने। क्लियर हुआ? अच्छा, अब यहाँ पर जो साइकोलॉजिकल स्ट्रैटेजी हम लोग पढ़े अभी अभी, वो कौन सी कौन सी स्ट्रैटेजी को हम लोग अप्लाई करेंगे उसके बारे में स्टडी करेंगे एक एक करके। तो फर्स्ट क्या है, फर्स्ट है हमारी रिग्रेशन, ठीक है। तो रिग्रेशन का मतलब क्या होती है, what is the meaning of regression. देखिए, regression is a normal phenomenon as well. Some amount of regression is needed for relaxation, sleep and orgasm in the sexual intercourse. In the face of threat, one may retract to an earlier pattern of adaptation, possibly a childish or primitive one. अच्छा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सपोज कीजिए आपके साथ आ, ऐसा कुछ हुआ है, ठीक है, जो एक्सेप्टेबल नहीं है, अनएक्सेप्टेबल है। अब उसको आप रिएक्ट कैसे करोगे, चाइल्डिश वे में, ठीक है। जैसे कि कोई एडल्ट बच्चा, ठीक है, अगर उसके साथ सपोज कीजिए वो आ, कुछ एग्जाम में फेल हो गई या फिर कुछ कार्य में वो फेल हो गई है, ठीक है, आ, उसके लिए वो क्या कर रही है, अभी घर में आके रो रही है चाइल्ड की तरह, या फिर कुछ टेडी बियर को लेके वो रो रही है, टेडी बियर को लेके वो आ, बैठी हुई है, ठीक है। तो जो भी चाइल्डिश टाइप ऑफ बिहेवियर है, जैसे कि यहाँ पर देखिए एग्जांपल पर है कि बेड वेटिंग, नेल बीटिंग, ठीक है, तो ये सभी की चाइल्डिश एक बिहेवियर है जो एक एडल्ट इंसान कर रहा है, वो ही अनएक्सेप्टेबल थॉट्स एंड फीलिंग्स के लिए, तो उसको ही हम क्या कहते हैं, रिग्रेशन कहते हैं। जहां पर आप रिलैक्स होते हो, जैसे कि रोना, ठीक है, जब आ, कोई रोते हैं तो उस रोने से क्या होता है, उसके अंदर की जो फ्रस्ट्रेशन या फिर जो भी दुख है वो बाहर आ जाती है, वो रिलैक्स फील करती है। तो यहाँ पर ऐसा कुछ बिहेवियर करना होगा जिसके थ्रू आपकी अंदर की आ, जो भी आ, थॉट्स या फीलिंग्स है वो बाहर आ जाए, ठीक है। और उस बिहेवियर में क्या होगा, चाइल्डिश कुछ बिहेवियर रहेगा, जैसे कि बेड वेटिंग करना, नेल वेटिंग करना, क्राइंग, ठीक है, ये सभी चीज़ ऐसा कुछ बिहेवियर वो जो कि चाइल्ड के साथ होती है, मगर एक अगर वही चीज़ अगर एक एडल्ट इंसान के साथ हो किसी अनएक्सेप्टेबल इवेंट के लिए, so that is called a regression, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, डिस्प्लेसमेंट। अब डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होती है, the motive remains unaltered but the person substitutes a different goal object for the original one.
Often the motive is aggression that for some reason the person cannot vent on the source of anger. Shifting an emotion, यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा important है, shifting an emotion or drive from one idea or object to another that resembles the original in some aspect or quality. That means कि सपोज कीजिए किसी को, किसी की बॉस ने बहुत ज़्यादा उसको, अ, उल्टा सीधा बात कही है, अब वो बॉस को कुछ नहीं बोल सकता, तो वही चीज़ जब वो घर में आके बच्चे के ऊपर या फिर वाइफ के ऊपर या फिर कोई टॉय के टॉय लेके उसके ऊपर उस एग्रेशन को वो, अ, देगा, so that is called a displacement. मतलब मेरी एग्रेशन मैं सामने वाले को दिखा नहीं सकती, मगर उस एग्रेशन या फिर उस गुस्से को मैं किसी दूसरे चीज़ के ऊपर फेंक रही हूँ, so that is called a displacement. ठीक है, the man who gets angry and hit his boss but can not express his anger to his boss for fear of being fired, he instead comes home and kicks the dog और starts an argument with his wife. मतलब बॉस ने बहुत ज़्यादा, आ, उसके ऊपर गुस्सा किया है, मगर बॉस के सामने वो कुछ बोल नहीं सकती, तो वो क्या कर रही है, घर में आके डॉग के ऊपर वही डॉग को किक कर रही है, वाइफ के साथ आर्गू कर रही है, ठीक है। That means उस वही गुस्से को वो निकाल रही है डॉग के ऊपर और उसकी वाइफ के ऊपर, ठीक है, जो कभी भी नहीं करना चाहिए, राइट। सो इसको हम क्या कहते हैं, डिप्लेसमेंट कहते हैं। नेक्स्ट, रैशनलाइजेशन। अच्छा, रैशनलाइजेशन का मतलब बहुत सिंपल है कि it is a very common among medical professionals in covering up a medical errors, ठीक है। आ, मतलब क्या होती है कि सपोज कीजिए, आ, कोई, आ, बच्चा है जो कहा कि, आ, मैथ एग्जाम बहुत ही बुरा हुआ क्योंकि मैथ एग्जाम के क्वेश्चंस बहुत टफ था, मतलब वो प्रैक्टिस नहीं किया, ठीक है, मगर वो बहुत एक लॉजिकल रीजन दे रही है कि क्वेश्चंस टफ हुआ है, जो कि हमेशा बच्चे या फिर हम लोग भी करते हैं ना, जब, आ, कोई प्रिपरेशन अच्छे से नहीं होती है तो हम लोग क्वेश्चन पेपर के ऊपर बोल देते हैं क्वेश्चन पेपर टफ था इसलिए नहीं हुआ ठीक से एग्जाम, है ना। तो उसको ही हम क्या कहते हैं, रैशनलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, डिनाइल। डिनाइल का मतलब है, denial is probably one of the best known defence mechanism used often to describe situation in which uh, people seem unable to face reality or admit an obvious truth. मतलब जब मैं कुछ ट्रूथ को, uh, नहीं सुन सकती या फिर मैं, uh, फेस नहीं कर सकती, uh, दूसरे इंसान को, तब मैं उस सिचुएशन को ही ना कर दूंगी कि नहीं मैं वहाँ पर नहीं जाऊंगी। तो ये जो डिनाई कर देना है उसको ही हम डिनायल कहते हैं, डिनाई से ही डिनायल आता है।
Denial is an outright refusal to admit or recognize that something has uh, occurred or currently occurring. People living with a drug or alcohol addiction of deny that they have a problem. मतलब जो अल्कोहल लेते हैं, जो ड्रिंक करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा स्मोक करते हैं, देखना जो बहुत इंसान है कि बहुत ज़्यादा स्मोक कर रहे हैं क्योंकि वो बहुत टेंस्ड में है, ठीक है, उस टेंशन को रिड्यूस करने के लिए वो स्मोक कर रहे हैं, वो ड्रिंक कर रहे हैं, वो अल्कोहल ले रहे हैं, ठीक है। तो इसको ही क्या कहते हैं, डिनाइल कहते हैं। क्यों? क्योंकि वो उस सिचुएशन को डिनाई करना चाहता है, इसीलिए वो उससे आइसोलेट हो रही होना चाहता है या फिर आइसोलेट हो रही है। That is called a denial, ठीक है। डिनाइल फंक्शन प्रोटेक्ट करती है ईगो को from things which the individual can not cope. मतलब जिसको मैं सुन नहीं सकती, जो मैं कर नहीं सकती, उससे दूर भागने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ ऐसा चीज़ कर देते हैं जिसके थ्रू उससे हम लोग आइसोलेट हो सके, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्या है, सप्रेशन। सप्रेशन का मतलब क्या होती है, कॉन्शियसली और semi consciously postponing attention to a conscious impulses और कॉन्फ्लिक्ट। अच्छा, सप्रेशन का मतलब होती है कि आ, जो घटना है उस घटना को आप अवॉइड करना चाहते हो और उस अवॉइड जब आप कॉन्शियसली करते हो, ठीक है। जैसे कि सपोज कीजिए आ, कोई आ, इंसान है, ठीक है, आ, जो कि आज आ, उसकी एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा बुरा हुआ है, मगर प्रिपरेशन बहुत अच्छा था, मगर किसी चीज़ की वजह से बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम बुरा हुआ है, लिस्ट में उसका नाम नहीं है, ठीक है। अब क्या हो रही है, अब वो उस चीज़ को भुलाने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्डवर्क जब आप करते हो और उस हिसाब से जब उस आपकी आउटकम नहीं आती है तो आप बहुत दुखी हो जाते हो, राइट। तो इस समय पर वो क्या कर रही है, वो गाना सुन, गाना नहीं, सपोज कीजिए वो पार्टी कर रहा है या फिर आ, दोस्तों के साथ कुछ गप्पे कर रहे हैं, ठीक है, उस सिचुएशन को दबाने के लिए। सो वो हर एक चीज़ कॉन्शियसली कर रहा है। जब वो हर एक चीज़ कॉन्शियसली करेगा उसकी अनवांटेड इवेंट को दबाने के लिए, सप्रेस्ड करने के लिए, that is called a suppression. अच्छा, रिप्रेशन सेम चीज होती है मगर ये आप अनकॉन्शियस माइंड से करते हो, out of conscious awareness, that means आपकी कॉन्शियसनेस नहीं होती है वहां पर, अनकॉन्शियसली आप कर देते हो। जैसे कि a person who has a repressed memories of abuse suffered a child may later have a difficulty forming relationship, ठीक है। सपोज कीजिए कोई एक बच्चा है जो कि उसकी चाइल्डहुड पर, आ, एक इंसान है उसकी चाइल्डहुड पर ऐसा कुछ घटना हुआ था, ठीक है, इसकी इसीलिए वो आज की डेट में इन द प्रेजेंट सिचुएशन जब वो एडल्ट हो चुकी है तभी भी आ, वो उस चीज से दूर भागती है। दैट मीन्स देखिए उसको याद नहीं है, वो अनकॉन्शियसली कर रहे हैं क्योंकि उस इवेंट को वो दबाना चाहता है। तो सप्रेशन एंड रिप्रेशन का मीनिंग सेम है कि सिचुएशन को दबाना, मगर सप्रेशन होती है कॉन्शियसली एंड रिप्रेशन होती है अनकॉन्शियसली, ठीक है। नेक्स्ट होती है आपकी सब्लिमेशन, ठीक है। अब सब्लिमेशन का मतलब क्या है? Sublimation is a defense mechanism that allows you to act unacceptable impulses by converting these behaviors into a more acceptable form. मतलब आपके अंदर की ऐसा कुछ इमोशंस है, ऐसा कुछ बिहेवियर है जो कि सोसाइटी के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। अब उस इमोशंस को, उस बिहेवियर को अगर आप कन्वर्ट कर दोगे, ठीक है, किसी दूसरे काम पर उसको लगा दोगे आपकी उस इमोशन को, that is called a sublimation. उसको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। सपोज कीजिए एक इंसान है जो कि बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, ठीक है। अब उस गुस्से को अगर मैं उसकी काम पर लगा दूं, ठीक है, जैसे कि सपोज एक आ, इंसान है जो कि बहुत जल्दी जल्दी गुस्सा हो जाता है, ठीक है। अगर मैं उस गुस्सा को उसकी, अगर उसको मैं बॉक्सिंग ट्रेनिंग दूं तो क्या होगा, उसकी जो गुस्सा है तब वो क्या करेगा, उसकी बॉक्सिंग में देगा, तो तब उसकी जो बॉक्सिंग है वो बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा, उसकी प्रोफेशन बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा। तो उसके इमोशन को मैं अगर कन्वर्ट करते हुए, मतलब उस एंगर को मैं उसको आ, मतलब रिड्यूस नहीं कर सकती, ठीक है, तो मैं क्या कर रही हूँ, उसकी एंगरनेस को मैं दूसरी प्रोफेशन पर इम्प्लीमेंट कर रही हूँ, जिसके थ्रू उसकी जो प्रोफेशन है वो भी ग्रो करे और उसकी एंगरनेस जो है, जो कि सोसाइटी के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, वो भी शो ना हो, ठीक है। तो इसको ही हम क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं। सपोज कीजिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, a person experiencing extreme anger, यहाँ पर भी एंगरनेस है, बहुत ज्यादा एंगर हो जाती है, might take up a kick boxing, जो मैंने कहा वही चीज है। देखिए किक बॉक्सिंग कर रही है तो क्या होगा, जो वो एंगरनेस है जो किसी इंसान को वो मार देता था वो अभी तो वो नहीं हो रही है ना, मगर वही एंगरनेस वो जो बॉक्सिंग पर वो कर रही है उसके थ्रू क्या हो रही है, उसकी प्रोफेशन डेवलप हो रही है, क्योंकि बॉक्सिंग में आपको मारना ही है, ठीक है। अब वो बॉक्सिंग पर वो वो सारी चीज कर रही है, मगर सोसाइटी उसको कोई कुछ नहीं बोल सकती क्योंकि उसका प्रोफेशन है बॉक्सिंग। मैंने क्या किया, उसकी एंगरनेस को उस प्रोफेशन पर डाल दिया, तो इसको ही हम क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है? Projection. Projection is a defence mechanism that involves taking our own uh, unacceptable qualities or feelings and ascribing them to other people. ठीक है। For example, if you have a strong dislike for someone, you might instead believe that they do not like you. इसका मतलब सपोज कीजिए आप आ, किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, ठीक है, आपकी फीलिंग्स उसके ऊपर ठीक ठाक नहीं है, तो आप क्या कर रहे हो, आप बोल नहीं सकते, तो आप उसके ऊपर दोष दे रहे हो। जैसे कि आ, आप किसी सपोज कीजिए एक चाइल्ड है जो मैथ टीचर को वो पसंद नहीं करता, ठीक है, वो बोल रही है मैथ टीचर मुझे पसंद नहीं करता इसीलिए मैं मैथ्स टीचर को पसंद नहीं करती, ठीक है। तो जब आपकी क्वालिटी को आप ना बोल के दूसरे के ऊपर थोप दे रहे हो, so that is called a projection. अच्छा, अब आइडेंटिफिकेशन क्या है, ये बहुत बार चाइल्डहुड लेवल पर बहुत ज़्यादा होती है। आइडेंटिफिकेशन का मतलब this uses the fantasy of being like another person or adopt behavior and character traits derived from another person. मतलब किसी दूसरे इंसान की बिहेवियर को मैं एडॉप्ट कर रही हूँ, मैं दिखाना चाहती हूँ, मतलब मेरी वीकनेस को दबाने के लिए मैं स्ट्रॉन्ग किसी पर्सनालिटी की बिहेवियर को एडॉप्ट करके उसकी तरह बनना चाहती हूँ, जिसके थ्रू लोग मुझे नोटिस करें, आइडेंटिफाई करें कि हाँ वो उसके जैसा है, ठीक है, तो मेरी वीकनेस बाहर नहीं आएगा। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल देखिए कि जो लिटिल बॉय है वो बहुत ही ज़्यादा वीक है, उसकी बात कोई भी नहीं मानते हैं, ठीक है, सब उसको आइसोलेट कर देते, तो वो देख रहा है कि नहीं पापा की बात सब मान रहा है, ठीक है, तो मैं पापा जैसा बन, बनूंगा, पापा की जो बिहेवियर है, फादर की जो बिहेवियर है, उसको वो इमिटेट कर रहे हैं, ठीक है, उसको वो एडॉप्ट कर रहे हैं, उसकी तरह वो बन, बनना चाहता है, उसकी तरह वो चल रहा है, खा रहा है, उसकी तरह वो बात कर रहा है। That means वो दूसरे कोई स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी की बिहेवियर को एडॉप्ट कर रहा है, जिसके थ्रू सब उसको नोटिस करे, उसकी जो वीकनेस है उसको वो रिड्यूस होके उस स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी खुद के बिहेवियर में इनकलकेट करना चाहते हैं कि दूसरे जो सामने वाला जो इंसान है वो उसकी, उसको आइडेंटिफाई करे, उसको भी बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड मिले, ठीक है, इसको ही हम क्या कहते हैं, आइडेंटिफिकेशन कहते हैं। नेक्स्ट देखिए कंपेंसेशन। अब कंपेंसेशन का मतलब क्या होती है कि over, uh, over achieving in one area to compensate for failures in another. That means देखिए सब कोई एकेडमिक सेशन पर फर्स्ट नहीं हो सकते या फिर सक्सेस नहीं मिल सकती सभी को, ठीक है ना। तो जो लास्ट बॉय है, सपोज कीजिए जो लास्ट बॉय है जो कि एवरेज या फिर बहुत ही ज़्यादा कम मार्क्स उसको मिल रहा था, उसने क्या किया, देखा कि नहीं मुझे एकेडमिक सक्सेस नहीं मिल रही है तो मैं क्या करूँ, मैं दूसरे कोई फील्ड पर चला जाता हूँ, ठीक है। आफ्टर एच एस या आफ्टर ग्रेजुएशन वो क्या कर रहा है कि देख रहे हैं नहीं मुझे एकेडमिक सक्सेस नहीं मिल रहा है तो मैं क्या करती हूँ, मैं क्रिकेट में अच्छा हूँ तो मैं क्रिकेट में चला जाता हूँ। तो जो गोल मुझे, जो चीज़ मुझे अचीव नहीं हो रही है मैं उसकी, उसको छोड़ के दूसरे कोई फील्ड पर जाती हूँ, that is called a compensation. अच्छा, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है हमारी ह्यूमर। अब ह्यूमर का मतलब क्या होती है, pointing out the funny और आयरॉनिक एस्पेक्ट्स ऑफ अ situation. पूरे defence mechanism पर अगर कोई मैच्योर्ड साइकोलॉजिकल स्ट्रैटेजी है तो वो ह्यूमर है। क्यों ह्यूमर है? क्योंकि ह्यूमर पर क्या होती है, सपोज कीजिए ये जो है ना, सपोज कीजिए बॉस के ऊपर, बॉस ने मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा किया, तो मैंने क्या किया, आ, किसी छोटे बच्चे के ऊपर या फिर किसी डॉगी के ऊपर मैंने वो गुस्सा निकाला। ये बहुत ज़्यादा गलत है, है ना। तो इसको ना करते अगर हम लोग ह्यूमर को अप्लाई करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होगा। That means कि सपोज कीजिए आप बॉस के बारे में कुछ लिख दो या फिर कुछ फनी चीज़ें कहो, ठीक है। तो यहाँ पर जो जब भी कोई फनी चीज़ें आती है तो आपके गुस्से को वो दबा देती है, ठीक है। आपकी गुस्सा किसी चीज़ के ऊपर आप नहीं दिखा सकते क्योंकि वो फनी चीज़ें, वही फनी मूवमेंट आपको ठीक कर देगा। इसको ही हम क्या कहेंगे, ह्यूमर कहेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अनडूइंग। अनडूइंग का मतलब क्या होती है, try to make up for what one feels are inappropriate thought, feeling or behavior. You hurt someone's feelings, you might offer to do something nice for them in order to achieve your. That means क्या होती है कि आप विड्रॉल कर देते हो सब कुछ, ठीक है। यहाँ पर आपकी जो थॉटनेस है, आपकी जो फीलिंग्स है, उन सभी को आप मेकअप करना चाहते हो, that is called undoing. Day dreaming क्या होती है, अवॉइडिंग द रियलिटी। ये अ, मतलब एडोलेसेंस स्टेज पर या फिर आप देख सकते हो जो फिफ्टीन सिक्सटीन की एज की चाइल्ड होती है उसमें ये डे ड्रीमिंग देखा जाता है, क्योंकि वो लोग क्या करता है कि जो चीज़ नहीं हो रही है, ठीक है, उसको वो आ, सोच लेती है हाँ ये मेरे साथ हो रही है, आ, मतलब रियलिटी में वो नहीं हो रही है मगर उसके ड्रीम में हो रही है, और वो ड्रीम डे ड्रीमिंग मतलब वो जागते हुए वो उस सिचुएशन को क्रिएट कर रहा है। जैसे कि एग्जांपल देती हूँ, कोई बच्चा चाहते हैं कि वो सेकंड पोजीशन पर या फिर वो रैंक करे स्कूल पर, ठीक है, मगर वो बहुत ही ज़्यादा हार्डवर्क करते हुए भी स्कूल में रैंक नहीं हो रही है, तब वो क्या कर रही है, घर में एक कुछ प्लेइंग मेथड्स पर वो ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया कि ये मैंने सेकंड स्थान को चूज़ किया, मैं सेकंड हुआ क्लास में, टीचर्स मुझे बहुत ज़्यादा शाबाशी दे रही है, थैंक यू मैम, वेलकम मैम, ऐसे कुछ कर रही है, ठीक है। दैट मीन्स क्या, वो रियलिटी में सेकेंड पोजीशन या फिर रैंकिंग नहीं पा सकी, इसीलिए वो घर में आके उस सिचुएशन को क्रिएट कर रही है और वो सोच रही है कि यस मैंने सेकेंड पोजीशन पर आई हूँ, मैं सेकेंड हुआ एग्जाम में। तो ये जो क्रिएट करना, डे ड्रीमिंग करना, उसको ही हम क्या कहेंगे, defence mechanism पर डे ड्रीमिंग कहेंगे, ठीक है। तो लर्नर्स देखिए, डे ड्रीमिंग की जो थर्टीन साइकोलॉजिकल स्ट्रैटेजीज है, जो कि ये ही स्ट्रैटेजीज एग्जाम में बार बार पूछती है, तो वो सारी चीज़ मैंने आप लोगों के सामने रख दिया, एक्सप्लेन भी किया। अगर कोई भी डाउट्स हो रही है, कोई पॉइंट्स, तो मुझे बताना, मैं आपकी डाउट्स को क्लियर कर दूंगी। और अगर लेसन अच्छे भी लगते हैं तो भी कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और हाँ शेयर भी कीजिए, ठीक है। Thank you for listening me. Always share knowledge and be happy. Bye bye.